नमस्कार, welcome to career mantra 9.1। मैं ankit yadav आपके अपने youtube channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज की क्लास में हम UPSSSC PET 2022 के लिए अंकित भाटी सर की बुक लेकर के आए हैं। आज की क्लास में हम सामान्य जागरूकता का टॉपिक पढ़ेंगे। ये टॉपिक जो है आपके एग्जाम में 10 मार्क्स या 10 क्वेश्चन आएँगे। आज की क्लास में हम राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा और विधानपरिषद् की तुलना देखेंगे, मतलब कि इन तीनों का, चारों का डिफरेंस देखेंगे कि इनमें क्या-क्या डिफरेंस रहता है। ठीक है, बात क्या होती है कि हम इनको अलग-अलग तरीके से पढ़ते हैं, मतलब राज्यसभा को अलग, लोकसभा को अलग, विधानसभा को अलग और विधानपरिषद् को अलग, तो क्या हम कंफ्यूज हो जाते हैं किसमें कौन सा आर्टिकल है, क्या है, कौन कि-, किसका एज कितनी है, टाइम पीरियड कितना है। तो होता क्या है, इसको हम आज टेबल के माध्यम से पढ़ेंगे तो इजीली ये चीज़ें हमें याद रहेंगी और फिक्स हो जाएँगी हमारे दिमाग में कौन ची-, किस चीज़ के बारे में क्या कितना दिए रखा है। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, और वीडियो के अंत में या बीच में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि ये सेशन आपको कैसा लगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आपके दिमाग की गागर में भरते हैं ज्ञान का महासागर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं आज की क्लास में हम इन सभी का डिफरेंस तुलना क्या-क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारा देखो टेबल आपको मैं समझा देता हूँ। देखो ये राज्यसभा दे रखा है, इधर लोकसभा, इधर विधानसभा और इधर विधान सॉरी विधानपरिषद् और विधानसभा। तो ये हमारे जो पहले सबसे पहले दे रखा है हमारा ये उच्च सदन है, फिर उसके बाद निम्न सदन, फिर ये भी उच्च सदन, फिर निम्न सदन, इस तरह से दे रखा है। ठीक है, तो होगा क्या कि जो भी मतलब जैसे कि बहुत सी चीज़ें क्या करेंगे कि first to first to fourth sorry first to third match करेंगे और बहुत सी चीज़ें हमारी क्या करेंगी लोकसभा की विधानसभा से मैच करेंगे और राज्यसभा की विधानपरिषद् से मैच करेंगे। इस तरह से फर्स्ट और थर्ड मैच करेंगे और सेकंड और फोर्थ मैच करेंगे, काफ़ी चीज़ें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गठन एवं संरचना के बारे में देख लेते तो जो हमारी राज्यसभा है वो 80वें अनुच्छेद में है, लोकसभा 81 अनुच्छेद में, और विधानपरिषद् हमारी ये गलत टाइप हो गया 169 आर्टिकल में है, और विधानसभा हमारी 170वें अनुच्छेद में है। ठीक है, आगे चलते हैं। इसमें अधिकतम सदस्यों की संख्या 250 है, इसमें 552। ठीक है, और ये जो सदस्यों की संख्या है विधानपरिषद् में, राज्य की विधानसभा के में स्थित सदस्यों की कुल संख्या का एक तिहाई होता है, मतलब विधानसभा में जितने सदस्य होंगे उसका 1/3 होगा। ठीक है, और इसकी जो मैक्सिमम है वो 500 है। ठीक है, विधानसभा में कितने सदस्य हैं, मैक्सिमम 500 है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। वर्तमान में इसमें सदस्य कितने हैं, 245 हैं। ठीक है, इसमें से 12 सदस्य हमारे रा-, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत है और 233 जो सदस्य हैं वो निर्वाचित होते हैं। राज्यों के अधिकतम प्रतिनिधित्व इसमें कितने हैं, 530 हैं। न्यूनतम सदस्य देखो इसमें क्या है, 40 है, न्यूनतम सदस्य से कम नहीं होना चाहिए, 40 सदस्य से कम नहीं होना चाहिए। इसमें न्यूनतम सदस्य 60 से कम नहीं होना चाहिए, पर कुछ जो, जो हमारे गोवा है और सिक्किम है ये क्या है, अपवाद है, इसमें 40 और इसमें 32 सदस्य हैं। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग।
संसद संघ राज्य क्षेत्रों के अधिकतम प्रतिनिधित्व, इसमें बीस रहते हैं। इसमें वर्तमान सदस्य 545 किसमें? लोकसभा में। अब प्रत्यक्ष प्रणाली होती है या अप्रत्यक्ष होती है चुनाव की, तो वो देख लेते हैं। इसमें दो है अप्रत्यक्ष, फिर इसमें प्रत्यक्ष, फिर इसमें अप्रत्यक्ष और इसमें प्रत्यक्ष। मतलब राज्यसभा में अप्रत्यक्ष और हमारा विधान परिषद में भी अप्रत्यक्ष, और लोकसभा और विधानसभा में दोनों में कैसी है? प्रत्यक्ष है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब अप्रत्यक्ष है तो इसमें जो चुनाव प्रणाली होगी वो पद्धति जो होगी अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति होगी एकल संक्रमणीय द्वारा। ठीक है, इस तरह से सेम इसी में होगा, एक अनुपातिक प्रतिनिधित्व एकल संक्रमणीय द्वारा। ठीक है, इसमें क्या रहता है, डायरेक्ट होते हैं तो चुनाव पद्धति प्रादेशिक प्रतिनिधित्व प्रणाली होती है। ठीक है, और इसमें दो राज्य, इसमें भी प्रादेशिक जनता ही चुनती है इसे, और इसमें दो राज्य ऐसे हैं नागालैंड और सिक्किम विधानसभा में जहाँ पर परोक्ष निर्वाचन होता है। आगे बात करें हम लोग आगे, इसमें देखो, इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि हमारा जो विधान परिषद होता है उसमें एक बटा तीन सदस्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं, एक बटा तीन सदस्य स्थानीय संस्थाओं द्वारा चुने जाते हैं, एक बटे बारह सदस्य तीन साल से स्नातक या स्नातक के समतुल्य द्वारा चुने जाते हैं, और एक बटे बारह सदस्य तीन साल से माध्यमिक स्तर से ऊँचे स्तर में कक्षाओं में शिक्षकों उनके द्वारा चुने जाते हैं। किसकी बात हो रही है? विधान परिषद की। और एक बटा छह सदस्य हमारे राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। अब ये जो राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, ये जो सदस्य होते हैं वो साहित्य, कला, समाज सेवा, विज्ञान और सहकारी आंदोलन में भाग लिया हो उनके द्वारा चुने जाते हैं। अब देखिए, मैं आपको पहले ही बता चुका था, ये स्थायी सदन है हमारा, ठीक है, और ये भी हमारा स्थायी सदन है। कौन से कौन से? विधान राज्यसभा और हमारा विधान परिषद। और ये जो सदन है हमारे लोकसभा और विधानसभा, ये हमारे पाँच वर्ष के लिए होते हैं, ठीक है, दोनों होते हैं कितने समय के लिए? पाँच वर्ष के लिए। परंतु जो राष्ट्रपति होता है इनको बीच में ही पहले ही विघटित कर सकता है, ठीक है, राष्ट्रपति, और इसमें जो है राज्यपाल पहले से विघटित कर सकता है। इनके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष, यहाँ पर भी छह वर्ष, और इनका जो कार्यकाल होता है वो विशिष्ट परिस्थितियों में बढ़ाया जा सकता है, नहीं तो पाँच साल ही रहता है। टाइम पीरियड के सॉरी सदस्य बनने के लिए अर्हता क्या है? तो ये जो अर्हता है वह तीस वर्ष का होना चाहिए, यहाँ पर पच्चीस वर्ष का, यहाँ तीस वर्ष का और यहाँ पच्चीस वर्ष का। संसद द्वारा पारित किसी विधि के अधीन के अर्हता रखता हो, ठीक है, सेम है सब में। संविधान की अनुसूची तीसरी अनुसूची में इस प्रयोजन के लिए दिए गए प्रारूप के अनुसार शपथ ली हो, ठीक है। शपथ ग्रहण कौन सी अनुसूची के तहत होती है? तीसरी अनुसूची। ये क्वेश्चन बन सकता है कि कोई भी मतलब राज्यपाल है या लोकसभा का अधिकारी है, ठीक है, तो वो अध्यक्ष सदस्य है, तो वो कौन सी मतलब कौन सी जो शपथ होती है वो कौन सी अनुसूची में दे रखी है? तो वो तीसरी अनुसूची में दे रखी है।
सदस्यता के लिए निरर्हता, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, दिवालिया या विकृत नहीं होना चाहिए, सभी में सेम चल रहा है, ठीक है, दिवालिया विकृत नहीं होना चाहिए मानसिक से। दसवीं अनुसूची मतलब कि दल बदल विरोधी कानून के आधार पर अयोग्य नहीं होना चाहिए, मतलब दल बदल मतलब नहीं किया उसने। किसी चुनाव में भ्रष्ट आचरण नहीं होना चाहिए। अपराध में दोष सिद्धि होने पर दो वर्ष या उससे अधिक की सजा ना मिली हो उसे। सरकारी भ्रष्टाचार सरकारी भ्रष्टाचार या सामाजिक अपराध में लिप्त नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे बात करें हम लोग, निरर्हता संबंधी प्रश्न राष्ट्रपति को निर्देशित किए जाने का प्रावधान है, ठीक है। और भी कोई प्रश्न है तो वो राष्ट्रपति के द्वारा प्रेषित किए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने जो है पूरा कंप्लीट हमने यहाँ तक हमने क्या देखा, लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे इसी में ही चल रहा है, अभी खत्म नहीं हुआ ये, सदस्यता की समाप्ति। समाप्त कैसे हो सकती है सदस्यता, ठीक है। यदि सदस्य सदन के सभापति को संबोधित कर अपना त्यागपत्र दे दे, खुद अपना त्यागपत्र दे दे और पीठासीन अधिकारी ने उसे स्वीकार कर लिया हो तो उसकी क्या हो जाएगी, समाप्ति हो जाएगी उसके पद से। संविधान में बताई गई निरर्हता में भागी होने पर फिर हो जाएगी। सदन की अनुमति के बगैर साठ दिन तक अनुपस्थित रहे तो भी वह उस सभा से, उस सभा से उसकी सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी। यदि न्यायालय उस चुनाव को अवैध ही घोषित कर दे जिसके आधार पर व्यक्ति सदन का सदस्य बना है, वो जो चुनाव हुआ था वही निष्कासित हो जाए, वो अवैध हो जाए तो भी सदस्य हट जाएगा। यदि यदि सदस्य राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या राज्यपाल बन जाए, कोई उच्च पद पर चले जाए तो ऑटोमेटिकली हटेगा ही हटेगा वो, ठीक है। सभी में ये सेम दे रखी है बातें। यदि अनुसूची आचरण के कारण निष्कासित कर दिया गया, अनुचित आचरण करता मतलब गलत आचरण करता तो भी उसे हटा दिया जाएगा। अब वेरी इंपॉर्टेंट पदाधिकारी, कौन कौन से पदाधिकारी होती हैं किसी भी सदन में, ठीक है। तो हमारा जो राज्यसभा है उसमें होते हैं सभापति, इसमें उपसभापति, दो होते हैं सभापति और उपसभापति। इसमें कौन से होते हैं लोकसभा में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। सेम सब इसमें चलेगा। देखो जो हमारा राज्यसभा है उसी के जैसे सेम हमारा विधान परिषद में चलेगा, और जो हमारा क्या है लोकसभा है, लोकसभा जैसा ही हमारा विधानसभा में चलेगा। तो इसमें क्या होते हैं सभापति, सभापति और इसमें होते हैं अध्यक्ष और उपाध्यक्ष। यहाँ तक हमने संसद, यहाँ तक हमने तीनों की, चारों की तुलनाएँ देख ली हैं, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, ठीक है। अब बात करेंगे संसद की समितियों के बारे में। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए, मैं आपको याद दिला दूँ। और हाँ, कमेंट करके बताइए कि ये सेशन आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं हम लोग, अब संसद की समितियों के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं।
संसद की समितियाँ। लोक लेखा समिति, इसमें कुल कितने सदस्य हैं? बाईस सदस्य हैं और इसमें से पंद्रह सदस्य हमारे लोकसभा के और सात सदस्य हमारे राज्यसभा के हैं। कार्य क्या क्या है इसके? विभिन्न मंत्रालयों के व्यय और नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन पर विचार विमर्श करना, ये इसका कार्य है। सेकंड नंबर पे है हमारी प्राकलन समिति, इसमें कितने सदस्य होते हैं? तीस सदस्य होते हैं। जो तीसों के तीस सदस्य होते हैं वो तीसों के तीस सदस्य लोकसभा से ही होते हैं। इसका काम क्या है? वित्तीय नीतियों के संबंध में सुझाव देना, ठीक है। कोई भी धन से रिलेटेड नीति है उसके संबंध में क्या देगी? सुझाव देगी प्राकलन समिति। सार्वजनिक उपक्रम समिति क्या काम करती, किसके सदस्य कितने? बाईस। इसमें से पंद्रह सदस्य हमारे लोकसभा के और सात सदस्य हमारे राज्यसभा के। इसका कार्य होता है सीएजी के प्रतिवेदनों एवं सार्वजनिक उपक्रमों के लेखागार प्रतिवेदनों की समीक्षा एवं समीक्षा करना, ठीक है। देखिए लोक लेखा समिति और सार्वजनिक समिति दोनों में हमारे कितने कितने सदस्य हैं? बाईस बाईस सदस्य हैं। अब बात करेंगे हम विशेषाधिकार समिति, इसमें कितने सदस्य होते हैं? लोकसभा में पंद्रह सदस्य और राज्यसभा में दस सदस्य। दोनों जो है अलग अलग वर्क करते हैं, ये मिल करके एक समिति नहीं बनती है। ये दोनों, ये समिति जो होती है विशेषाधिकार समिति, ये दोनों सदनों में होती है, लोकसभा और राज्यसभा में। सदन के किसी भी सदन या अध्यक्ष द्वारा विशेषाधिकार के उल्लंघन से संबंधित प्रेषित मामलों का परीक्षण करना, ठीक है। कोई भी गलत काम करता है, कोई भी बात का उल्लंघन करता है तो उसके बारे में परीक्षण करती है। प्रवर समिति, इसमें बीस तीस तीस सदस्य होते हैं दोनों सदनों में, विधेयकों की समीक्षा करती है। संयुक्त प्रवर समिति, इसमें पैंतालीस सदस्य होते हैं, तीस सदस्य हमारे लोकसभा से और पंद्रह सदस्य हमारे राज्यसभा से। सरकारी विधेयकों का समय निश्चित करने हेतु सिफारिश करती है। सरकारी जो भी विधेयक होते हैं उनका टाइम पीरियड निश्चित करती है। याचिका समिति, इसमें पंद्रह सदस्य होते हैं और यहाँ पर भी दस सदस्य होते हैं। प्रत्येक याचिका की जांच करना इसका काम होता है। नियम समिति, पंद्रह सदस्य और सोलह सदस्य, सभा की प्रक्रिया एवं कार्य संचालन के मामले पर विचार विमर्श करना ये इसका काम होता है, ठीक है। तो हमने जो है आज की क्लास में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद तीनों चारों टॉपिक्स का कंपैरिजन देख लिया, अंतर देख लिया और संसद की नीतियों समितियों के बारे में भी देख लिया। चलिए आज की क्लास में हम यहीं तक पढ़ेंगे। Thanks for watching video, take care, bye bye, धन्यवाद।